सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो आपके crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 8 जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। देखिए पहला महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है, अभी हाल ही में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नया महासचिव किसे बनाया गया है? तो आंसर होगा झांग मिंग को। तो चाइना के वरिष्ठ राजनयिक हैं ये झांग मिंग और अभी ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के नए महासचिव बन गए हैं। अच्छा, इन्होंने किनका स्थान लिया? व्लादिमीर नोरोव का, जो कि उज्बेकिस्तान के पूर्व विदेश मंत्री थे। तो झांग मिंग का नाम आपको याद रखना है। बाकी मोहम्मद बिन सुलेयम ये यूनाइटेड अरब अमीरात से हैं और इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष बने थे। अहमद नासर अल रईसी यूनाइटेड अरब अमीरात से हैं। इंटरपोल के ये अभी नए अध्यक्ष बने। इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहां पर है? लियोन, फ्रांस में। और Sahdev Yadav international weightlifting federation के ये प्रेसिडेंट बने थे। अच्छा, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसका हेडक्वार्टर कहां पे मिलेगा आपको? याद रखना बीजिंग, चाइना में मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसका भी नवा मेंबर कौन सा बना था? ईरान बना था। और 2021 में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की 21वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? दुशानबे, ताजिकिस्तान की कैपिटल दुशानबे में हुई थी। और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने अभी एक आतंकवाद विरोधी अभ्यास भी किया था जिसका नाम है पीसफुल मिशन 2021। कहां पे? रशिया में। सितंबर में हुआ था ये, इसमें भारत ने भी पार्टिसिपेट किया था। और इसी तरह का पाबी एंटी टेरर एक्सरसाइज 2021 भी हुआ था उज्बेकिस्तान के ताशकंद में। वैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन आपने कहा टोटल 9 मेंबर हो गए हैं। कौन कौन से हैं? Bharat, Pakistan, China, Russia, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan और अब हो गया ईरान। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैंने आपको एक एक करके बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न क्या है कि एसबीआई ने मुफ्त ऑनलाइन आईएमपीएस लेन देन की सीमा को 2 लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया? तो आंसर होगा 5 लाख रुपए। अब यहां पे पहला प्रश्न तो यही बन जाएगा कि आईएमपीएस की फुल फॉर्म बताइए। इस तरह के प्रश्न भी आते हैं एग्जाम में। तो क्या होगी? इमीडिएट पेमेंट सर्विस, यानी कि तत्काल भुगतान सेवा। तो ये एक ऐसी बैंकिंग पेमेंट सर्विस है जिसको इस्तेमाल करके आप रियल टाइम में पैसे को एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। अब जब भी पैसे को एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में भेजने की बात आती है तो आपके माइंड में आएगा एनईएफटी, आपके माइंड में आएगा आरटीजीएस, ये तो आपने सुने ही होंगे। उसमें भी आप पैसे को भेजते हो लेकिन वो थोड़ा टाइम लेता है, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। पर आईएमपीएस के माध्यम से अगर आप पैसे को भेजते हो तो तुरंत फटाफट से ट्रांसफर हो जाते हैं, आपको इंतजार नहीं करना पड़ता। इधर आपने बटन दबाया, उधर आपका पैसा ट्रांसफर हो गया। अच्छा, मैंने अभी दो नई टर्म बोली थी, एनईएफटी और आरटीजीएस जीएस इसकी फुल फॉर्म भी याद रखना, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, और आरटीजीएस मतलब रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। और अब एसबीआई ने ग्राहकों को डिजिटल बैंकिंग अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए मुफ्त आईएमपीएस ऑनलाइन लेन देन की सीमा को दो लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए करने का फैसला किया है। मतलब पांच लाख रुपए तक के आईएमपीएस लेन देन पर अब कोई चार्ज नहीं लगेगा। आईएमपीएस की शुरुआत सबसे पहले NPCI national payment corporation of India ने की थी, कब? 2010 में। देखो एसबीआई की बात करेंगे, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा मुंबई में, और वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा। और इसके जो पूर्व अध्यक्ष थे रजनीश कुमार, अभी उनकी एक बुक भी आई थी, बुक का नाम बता सकते हो क्या? The custodian of trust. और अभी एसबीआई ने पेंशन भोगियों के लिए वीडियो लाइफ सर्टिफिकेट भी शुरू किया था। और अभी श्रीनगर के डल झील में एसबीआई ने हाउस बोट पर एटीएम भी खोला। उसके अलावा सिम बाइंडिंग फीचर भी लॉन्च किया था। ये एक बेसिकली सिक्योरिटी फीचर है योनो एप्लीकेशन को फुल प्रूफ बनाने के लिए। योनो एप्लीकेशन एसबीआई का ही है। और अभी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने राष्ट्रपति भवन में एसबीआई की पहली ब्रांच का उद्घाटन भी किया था। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में ग्यारहवीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 को किसने जीत लिया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो junior national men's hockey championship 2021 जो कि इसका ग्यारहवां संस्करण था, इसे उत्तर प्रदेश ने जीत लिया। किसे हराकर या उपविजेता कौन रहा? चंडीगढ़। अच्छा, हॉकी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको बताता हूं, वो आपको याद रखने हैं। जैसे एक प्रश्न तो आपको याद होगा, अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने किसको हरा के ब्रोंज मेडल जीता था? जर्मनी को हरा करके। उसके अलावा Asian championship men's hockey tournament को किसने जीता था? साउथ कोरिया ने जीता था। सेकंड पे रहा था जापान और थर्ड नंबर पे भारत रहा था। ये हुआ कहां पे था? बांग्लादेश के ढाका में। इसके अलावा men's hockey junior world cup 2021 का खिताब जीता था अर्जेंटीना ने जर्मनी को हरा के, जो हुआ था उड़ीसा में। अभी रैंकिंग भी आई थी जिसमें हमने देखा था भारतीय पुरुष हॉकी टीम तीसरे स्थान पे रही है, टॉप पे तो ऑस्ट्रेलिया है। और भारतीय महिला हॉकी टीम की बात करेंगे तो वो नौवें स्थान पे है, टॉप पे नीदरलैंड की टीम है। और हमारे भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? मनप्रीत सिंह है। अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में ये फ्लैग बियरर, ध्वजवाहक भी रहे थे उद्घाटन समारोह में एमसी मैरी कॉम के साथ में। उसके अलावा अभी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिला इनको। और उसके अलावा जो हमारी भारतीय महिला हॉकी टीम के कप्तान है रानी रामपाल, उनको 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था। और ये पुरस्कार पाने वाली वो पहली भारतीय महिला हॉकी प्लेयर बनी थी। वैसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल के आप जानते ही हो, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया, जिसमें पुरस्कार राशि 25 लाख रुपए दी जाती है। और हमारे हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? ज्ञानेंद्रो निगोंगबाम है, मणिपुर से हैं। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लोज़ेन स्विट्जरलैंड में, इसके प्रेसिडेंट कौन है? नरेंद्र बत्रा है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि अभी आठवां अंडर 19 एशिया कप ये किसने जीता था? भारत ने श्रीलंका को हरा के, जो कि दुबई में हुआ था।
और अभी 2021 South Asian Football Federation under 19 women's championship हुई थी, बांग्लादेश ने जीती थी भारत को हरा करके। उबेर कप, उबेर कप का संबंध किससे है? बैडमिंटन से। इसको जीता था चाइना ने जापान को हरा के। एक थॉमस कप भी याद रखना, ये भी बैडमिंटन से संबंधित है, इसको जीता था इंडोनेशिया ने चाइना को हरा करके। अभी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात करेंगे, तमिलनाडु ने जीता है कर्नाटक को हरा करके। विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 की बात करेंगे, जो अभी पिछले साल लास्ट महीने में हुआ था, हिमाचल प्रदेश ने जीता तमिलनाडु को हरा के। और विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21 की बात करेंगे, जो कि 2021 के स्टार्टिंग में हुआ था, मुंबई ने जीता था उत्तर प्रदेश को हरा के। अभी डेविस कप की बात करें तो इसका संबंध टेनिस से है। डेविस कप 2021 को किसने जीता? रशिया ने। किसको हराया? क्रोएशिया को। ये कहां पे हुआ था? मैड्रिड स्पेन में हुआ था। उसके अलावा 2021 में T twenty men's world cup हुए थे, कहां पे? ओमान और यूनाइटेड अरब अमीरात में। उसको जीत लिया ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हरा के। कोपा अमेरिका की बात करेंगे, इसका संबंध भी फुटबॉल से है, इसको अर्जेंटीना ने जीता। यूरो कप का संबंध भी फुटबॉल से है, इसको जीता था इटली ने। और डूरंड कप का संबंध भी फुटबॉल से है, इसको जीता था एफसी गोवा ने। अच्छा, भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये कहाँ पे बन रहा है? उड़ीसा के राउरकेला में बन रहा है, जिसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। तो ये सारे पॉइंट आप ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने वाला 102वां देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा एंटीगुआ और बारबुडा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसकी स्थापना कोप 21 में हुई थी, जो हुआ था पेरिस फ्रांस में। किन दो देशों ने मिलकर की थी? भारत और फ्रांस ने। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको गुरुग्राम हरियाणा में, एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका हेडक्वार्टर आपको भारत में देखने को मिलेगा। गुरुग्राम हरियाणा में भारत का पहला ग्रीन एटीएम भी स्थापित किया गया था, ये भी याद रखना। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अभी पहले डायरेक्टर जनरल बने थे अजय माथुर। और अभी आपको याद होगा संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस को पर्यवेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर का दर्जा भी दिया था। उसके अलावा international solar alliance framework agreement पर हस्ताक्षर करने वाला पहला देश कौन सा बना था, यह प्रश्न आएगा तो आंसर करना डेनमार्क। और अभी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 101वां सदस्य देश कौन सा बना था? यूएसए। इसी तरह से अगर आपसे पूछा जाए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका नवीनतम सदस्य देश कौन सा बना? एंडोरा 190वां बना था। और यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का 193rd मेंबर देश कौन सा है? साउथ सुडान है। अभी न्यू डेवलपमेंट Bank की बात करेंगे, या जिसे आप ब्रिक्स Bank बोल दीजिए, अभी इसके इसी साल की बात करेंगे, चौथा नया सदस्य देश बना था कौन सा? इजिप्ट। और इसी साल तीन नए बने थे, यूनाइटेड अरब अमीरात, बांग्लादेश और उरुग्वे। उसके बाद बना था इजिप्ट। तो अब टोटल मेंबर कितने हो गए इसमें? नौ हो गए। पांच तो यही हैं जो ब्रिक्स मेंबर्स हैं, उसके अलावा इस साल चार बन गए। और मैंने आपको बताया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नवा मेंबर बना था ईरान। तो ये सारे पॉइंट ध्यान रखना आप, पढ़ते आगे।
फिर बताइए, कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल ये कहां पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा मंगलुरु में। एलएनजी मतलब लिक्विड नेचुरल गैस। तो कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल ये मंगलुरु में स्थापित किया जाएगा। तो ये तो आपको पता हो गया ये कर्नाटक का पहला है, लेकिन याद रखना ये देश का छठवां है। और आपसे पूछा जाए कि किस कंपनी की सहायता से स्थापित किया जाएगा? सिंगापुर। अच्छा, इस एलएनजी टर्मिनल को स्थापित करने का उद्देश्य क्या है, क्या होगा? तो जो प्राकृतिक गैस होती है, नेचुरल गैस, उसके परिवहन के लिए इसे लिक्विड फॉर्म में लाना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। और गैस को लिक्विड फॉर्म में कैसे लाएंगे? उसका टेम्परेचर कम करके, और फिर उसका परिवहन किया जाएगा। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि भारत का पहला एलएनजी टर्मिनल ये कहां पे स्थापित किया गया था? नागपुर में। चलो एक प्रश्न पूछूंगा मैं आपसे Current Affairs का, ये आप ही के लिए होगा प्रश्न। अभी वर्ल्ड एलपीजी, ध्यान से सुनना, एलपीजी की बात कर रहा हूं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। तो वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन के अभी नए अध्यक्ष कौन बने थे? वैसे एलपीजी की बात हुई है तो आपको बता दूं, 100% एलपीजी वाला भारत का पहला राज्य आपका बना है हिमाचल प्रदेश। एलपीजी में क्या होती है? ब्यूटेन होती है और प्रोपेन होती है। और आपने घर में देखा होगा एलपीजी सिलेंडर होते हैं, जब वो लीक होते हैं तो स्मेल आती है रॉटन एग की। किसके कारण आती है? इथाइल मरकैप्टन के कारण। तो आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में ममता बियॉन्ड 2021 नाम की जो बुक है इसको किसने लिखा है? तो आंसर होगा जयंत घोषाल ने। तो अभी ममता बनर्जी के ऊपर एक बुक लिखी गई है जिसका नाम है ममता बियॉन्ड 2021 और इसे लिखा है जयंत घोषाल ने और अरुणव सिंह ने इसे अनुवादित किया है। बाकी Sanju Verma the Modi gambit decoding Modi 2.0 नाम की बुक को लिखा। Rekha Chaudhary India's ancient legacy of wellness नाम की बुक को लिखा और यारला गड्डा लक्ष्मी प्रसाद गांधी टोपी गवर्नर नाम की बुक को लिखा इन्होंने। ध्यान रखना ये सारे, बढ़ते आगे। फिर बताइए, जनवरी 2022 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता कौन कर रहा है? तो आंसर होगा भारत। देखो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल मैंने आपको बताया था इसमें टोटल 15 मेंबर कंट्रीज होते हैं, जिसमें से 5 होते हैं परमानेंट, 10 होते हैं नॉन परमानेंट। नॉन परमानेंट मतलब ये दो-दो साल के लिए होते हैं और इसी में अभी इंडिया शामिल है। अभी 8वीं बार शामिल हुआ था इंडिया। और इस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने एक समिति बनाई हुई है, आतंकवाद विरोधी समिति। तो इस समिति का अध्यक्ष बनाया गया अभी भारत को जनवरी माह के लिए। ये पिछली बार कब बना था? 2012 में बना था। अच्छा, ये 5 परमानेंट मेंबर कंट्रीज कौन-कौन से हैं? रशिया, फ्रांस, यूएसए, चाइना और इंग्लैंड। और इनके पास होती है वीटो पावर।
वीटो पावर का क्या मतलब हो गया? अगर कोई भी बात हो रही है, किसी भी एक ने मना कर दिया तो वो बात मना ही है, मतलब कोई भी एक सहमत नहीं हुआ किसी भी बात को लेकर के तो उसे वहीं कैंसिल कर दिया जाएगा। वैसे अभी आपको याद होगा संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद में भी अभी भारत मेंबर बना था 2022 से लेकर 2024 तक के लिए। इसमें टोटल मेंबर कितने हैं? चौवन है, 54। उसके अलावा भारत को यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड के लिए फिर से चुना गया था 2021 से लेके 2025 तक के लिए। अच्छा, अभी United Nation Women's Award for Leadership Commitment 2021 किसने जीता? दिव्या हेगड़े ने। और अभी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने शोम्बी शार्प को भारत में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में नियुक्त किया था। देखो यूनाइटेड नेशन की बात करते हैं, स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 में, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस। और इसके जो पूर्व सेक्रेटरी जनरल थे बान की मून, उनकी ऑटोबायोग्राफी आई थी जिसका नाम है Resolved Uniting Nations in a Divided World. तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में कौन विश्व व्यापार संगठन में लीगल ऑफिसर के पद पर चयनित हुआ? तो आंसर होगा स्वाति शर्मा। स्वाति शर्मा ये कहां से है? ये राजस्थान झुंझुनू से है और अभी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में लीगल ऑफिसर बनी है ये। बाकी कृति करंत की बात करते हैं, अभी वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी। Dhriti Banerjee Zoological Survey of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी। प्रियंका मोहिते माउंट अन्नपूर्णा जो आपको मिलेगा नेपाल में, उसको फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी। चलो कुछ और नाम मैं आपसे पूछता हूं, बताओ अभी ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी कौन बनी थी? अभी National Highways Authority of India की अध्यक्ष कौन बनी थी? केन्या की पहली महिला चीफ जस्टिस का नाम क्या है? मैं आपसे प्रश्न पूछता जा रहा हूं, वीडियो को पॉज करके आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करते जाना। प्रश्न होने के बाद सारे उत्तर मैं आपको दूंगा। अगला प्रश्न सुनो, असम की पहली महिला वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर का नाम क्या है? और असम पुलिस की पहली महिला महानिरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल कौन बनी थी? अभी स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताओ। नैस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन कौन है? इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन की पहली महिला प्रेसिडेंट का नाम बताओ। अभी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर का नाम बताओ। और NCAER यानी कि National Council of Applied Economic Research की पहली महिला डायरेक्टर जनरल का नाम बताओ। अब सबके उत्तर भी सुनो। हमने कहा ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी कौन बनी? Alka Mittal. National Highways Authority of India के अध्यक्ष कौन बनी? अलका उपाध्याय। केन्या की पहली महिला चीफ जस्टिस का नाम है मार्था कूम। असम की पहली महिला वित्त मंत्री बनी है अजंता नियोग। असम पुलिस की पहली महिला महानिरीक्षक बनी वायलेट बरुआ। स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी मैगडेलेना एंडरसन।
नैस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन है Rekha Menon. Indian mountaineering foundation की पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है Harshwanti Best best. Border road organisation की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बनी है वैशाली हिवासे। और National Council of Applied Economic Research की पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी थी पूनम गुप्ता। तो ये सारे वो इंपॉर्टेंट नाम है जो अभी Current Affairs में रहे थे, कई बार मैं आपको रिपीट करा चुका हूं, याद होने चाहिए आपको। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में लॉन्च किया गया भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या है? तो आंसर होगा रुद्र। तो भारत का पहला स्वदेशी सर्वर है ये, जिसका नाम रखा गया है रुद्र। किसने बनाया? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry और सीडेक ने। सीडेक मतलब centre for developing advance computing, जो है पुणे में। तो रुद्र क्या है पूछा जाएगा, तो ये भारत का पहला स्वदेशी सर्वर है। बाकी ध्रुव क्या है? भारत का पहला उपग्रह और मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है। साइबर क्या है? रशिया का पहला परमाणु संचालित आइस ब्रेकर है। और इंद्रजाल ये क्या है? स्वदेशी ड्रोन डिफेंस सिस्टम है ये। तो ये ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। फिर बताइए, भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नजर रखने के लिए देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स IC15 को किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा क्रिप्टो राइट ने। तो global crypto super application crypto right ने भारत का पहला crypto currency index IC15 को लॉन्च किया है। ये जो इंडेक्स है ये दुनिया में सबसे अधिक ट्रेड होने वाली क्रिप्टो करेंसीज की परफॉर्मेंस को ट्रैक करेगा। क्रिप्टो करेंसी एक डिजिटल करेंसी, वर्चुअल करेंसी ही है जो वास्तव में नहीं रहती है, कंप्यूटर में रहती है। चलो बताओ अभी किस देश ने बिटकॉइन को, ये पहली आपकी डिजिटल करेंसी है बिटकॉइन, तो अभी किस देश ने बिटकॉइन को लीगल करेंसी घोषित किया? तो आंसर होगा अल सल्वाडोर ने। बिटकॉइन का जनक कहा जाता है सातोशी नाकामोतो को। और बताओ किस देश ने क्रिप्टो करेंसी कारोबार के लिए दुनिया के सबसे बड़े एक्सचेंज प्लेटफॉर्म बिनासे को बैन कर दिया? तो आंसर होगा ब्रिटेन ने। अभी नाइजीरिया ने किस नाम से अपनी खुद की क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने की घोषणा की थी? ई नायरा। नाइजीरिया से है Ngozi Okonjo Iweala, World Trade Organisation की पहली महिला डायरेक्टर जनरल का नाम भी याद रखना। और अभी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें क्रिप्टो अपनाने में भारत कौन से नंबर पे है? दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे वियतनाम है। चलो बताओ किस देश में बिटकॉइन के जो संस्थापक हैं सातोशी नाकामोतो, उनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया था? हंगरी के बुडापेस्ट में। और किस देश ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी बनाने की योजना बनाई? तो आंसर होगा अल सल्वाडोर ने। ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। बताइए 7 से 8 जनवरी 2022 तक ई प्रशासन पर 24वें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन ये कहां पे किया जाएगा? हैदराबाद में। तो ई गवर्नेंस या बोल दीजिए ई प्रशासन, इस पर 24वां राष्ट्रीय सम्मेलन होगा हैदराबाद में, जिसकी थीम है महामारी के बाद डिजिटल प्रशासन। अच्छा, अगर आपसे पूछे ई कैबिनेट प्रणाली को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था? हिमाचल प्रदेश। ई लोक अदालत पहली बार कहां शुरू हुई थी? छत्तीसगढ़ में।
और अभी सुशासन सूचकांक आया था, उसमें पहले स्थान पर रहा था गुजरात। बाकी हैदराबाद जो कि तेलंगाना की कैपिटल है। अच्छा, ओडीएफ प्लस गांव की संख्या में अभी टॉप पर रहा था तेलंगाना। और भारत बायोटेक कंपनी का हेडक्वार्टर आपको हैदराबाद में मिलेगा। इसी कंपनी ने कोवैक्सीन बनाई थी। हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? मूसी नदी के किनारे। और 2020 tree city of the world के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय शहर बना हैदराबाद। दुनिया का पहला mobile water from air kiosk और वाटर नॉलेज सेंटर ये कहां पे स्थापित किया गया? हैदराबाद में ही। और भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहां पे खुला? हैदराबाद में। हैदराबाद में जो नेहरू जूलॉजिकल पार्क है उसे आईएसओ सर्टिफिकेट मिला था और इसी के साथ आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला ये देश का पहला चिड़ियाघर बना था। और हैदराबाद शहर का मेट्रो रेल नेटवर्क ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो रेल नेटवर्क बना है, जिसकी टोटल लंबाई है 69.2 किलोमीटर। पहला तो दिल्ली है। और दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर शुरू हुआ हैदराबाद में ही। अच्छा बताओ, हैदराबाद को भारत में मिलाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑपरेशन पोलो, याद रखना ये। बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो आंसर होगा चाइना ने। तो चाइना के आर्टिफिशियल सन ने एक बार फिर से वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो हेफेई में स्थित चीन के इस न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर से करीब 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकली है। और वैज्ञानिकों को उम्मीद है कि इस मशीन से परमाणु संलयन की शक्ति का उपयोग करने में मदद मिलेगी। और इस कृत्रिम सूरज को क्या नाम से जाना जाता है? ईस्ट, यानी कि experimental advanced super conducting tokamak. अच्छा बताओ, भारत के सूर्य मिशन का नाम क्या है? आदित्य एल वन। और बताओ अभी किस अंतरिक्ष एजेंसी के पार्कर सोलर प्रोब ने पहली बार सूर्य की बाहरी परत जिसको बोलते हैं कोरोना उसको छुआ? तो आंसर होगा नासा। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। बीजिंग में आपको पता है 2022 में विंटर ओलंपिक्स होने वाले हैं, जिसका मैस्कॉट है शुभंकर है बिंग ड्वैन ड्वैन और श्वेन रॉन रॉन। यहीं पे आपको शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank का भी हेडक्वार्टर आपको यहीं पे मिलेगा। करेंसी है रेनमिनबी और प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। तो अब बात करेंगे कल की वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो देखिए कल के वीडियो में आपसे क्या प्रश्न पूछा था कि अभी हाल ही में दक्षिण ध्रुव की एकल यात्रा करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला कौन बन गई? तो आंसर होगा हरप्रीत चंडी। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगा है तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। और इसका क्विज भी बना करके आपके crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया गया है, वहीं पे आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।